बिना मावा, बिना चाशनी, बिना कंडेंस मिल्क, बहुत ही आसानी से सूजी के बहुत ही टेस्टी, मॉइस्ट, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट लड्डू हम बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ली है 1 कप सूजी। कोई भी सूजी जो भी आपके पास हो ना, बारीक मोटी, वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर 1 कप सूजी को बड़े बोल में डाल दिया है। लड्डू एकदम सॉफ्ट बने, उनमें मावा वाला टेस्ट आए, तो इसके लिए मैंने इसमें 2 चम्मच दूध की मलाई डाली है। फ्रेश मलाई का इस्तेमाल कीजिएगा, मलाई ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। आधा कप दूध लिया है, जिसमें से अभी थोड़ा दूध डाल दिया है और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसका डो लगाकर हमें तैयार करना है। हम यहाँ पर सूजी का एकदम सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। पानी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर। और दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पर है, तो थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएं और अच्छी तरीके से मिक्स करें और सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करें। गर्म दूध का इस्तेमाल नहीं करना है, नॉर्मल दूध का आपको इस्तेमाल करना है। तो ये देखिए एकदम सॉफ्ट डो लगाकर मैंने तैयार कर लिया है। और अब हम इसे ढक कर रख देंगे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। ये सूजी का डो लगाने के लिए मैंने आधा कप दूध लिया था, जिसमें से 2 Tbsp दूध बच गया है। अब आपको क्या करना है, 10 से 15 मिनट बाद ये जो डो है, देखिए इसने काफ़ी सारे दूध को सोख लिया है और जो डो है एकदम परफेक्ट हो चुका है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। इस स्टेज पर आपको 1 चम्मच लेना है घी, इसमें घी डालना है और अच्छे से अब इसे आपको गूंदना है। तो बहुत अच्छे से इसे गूंद लेंगे, एकदम चिकना स्मूथ डो हम तैयार कर लेंगे। तो लगभग 2 मिनट के लिए मैंने इसे बहुत अच्छे से गूंद लिया है। तो यहाँ पर जो सूजी का डो है एकदम परफेक्ट है, ना ज़्यादा सॉफ्ट है ना ज़्यादा हार्ड है। अब इसकी लोइयाँ बनानी है। तो नॉर्मल चपाती के लिए जैसी आप लोई बनाते हैं ना, उससे थोड़ी सी मोटी लोई बनाई है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह ये 4 लोई बनके तैयार हुई हैं। तो अब आप क्या करेंगे, आपको इन्हें बेलना है। तो आपको चकले पर अच्छे से घी लगा लेना है और सरफेस को भी घी लगाकर चिकना कर लें। मिठाई वगैरह घी में बनाई जाए तो अच्छी बनती है, इसलिए मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर अब ये जो लोई है इसे हम बेल लेंगे। जिस तरह आप चपाती बेलते हैं वैसे बेल लें, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे, मीडियम थिकनेस का इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने चपाती को बेल कर कर लिया है तैयार। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर तवा पहले ही गर्म करने रख दिया था, ये गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम से थोड़ा सा कम रखना है और इसे हमें सेकना है। तो इसे तवे पर डाल दिया, एक तरफ से थोड़ा सा सिकने दें, उसके बाद इसे पलट दें। ये देखिए हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट आ चुके हैं इसके ऊपर। अब मैंने दूसरी तरफ से भी इसे पलट दिया है और जब ये दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा सिक जाए तो इसके ऊपर घी लगाएं। यहाँ पर आपको फ्लेम का ज़रूर ध्यान रखना है कि फ्लेम हाई नहीं होना चाहिए, मीडियम से थोड़ा सा कम होना चाहिए फ्लेम। तो इसे अलट पलट कर दोनों तरफ आपको घी लगा देना है और इसे अच्छे से दबा दबा कर सेक लेना है।
और अब मैं इसे दबा दबा कर तो सेक ही रही हूँ, साथ के साथ इसी से मैं इसमें इस तरह थोड़े थोड़े कट के निशान बना रही हूँ। आप चाहे तो नाइफ़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या किसी फॉक से भी इसमें थोड़े से होल बना सकते हैं। इससे ये अंदर तक अच्छे से सिक कर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए दोनों तरफ से बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है इसका, बहुत ही बढ़िया ब्राउन स्पॉट इस पर नज़र आ रहे हैं, अच्छे से ये सिक चुका है। अब आप इसे निकाल लें और सारी चपाती ऐसे ही सेक कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर ये तैयार है। अब आप इन्हें पूरी तरीके से पहले ठंडा होने दीजिए। अब एक तड़का पैन में मैंने थ्री Tbsp घी को गर्म होने के लिए रख दिया है और जब घी गर्म हो जाए तो इसमें 10 से 12 बादाम डाल दें और 10 से 12 इसमें काजू डाल दें। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है और लो फ्लेम पर इन्हें घी में भून लेना है। इस तरह जब घी में हल्का सा फ्राई करके ये काजू बादाम आप लड्डुओं में डालेंगे तो उनका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इनका कलर चेंज हो चुका है, तो बस इन्हें हम निकाल लेते हैं और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है हमें। काजू और बादाम दोनों को ही हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पर ये जो हमने चपाती तैयार की थी ये भी ठंडी हो चुकी हैं, तो इन्हें ऐसे तोड़ लेते हैं। इनके छोटे-छोटे टुकड़े आपको कर लेने हैं। तो हमने सभी के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब आप लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें इन्हें ट्रांसफ़र कर देंगे और बस अब आपको जार का ढक्कन बंद कर देना है और इन्हें आपको पीस कर तैयार कर लेना है। हल्का सा दरदरा रखेंगे इसे। तो ये देखिए हमने इन्हें पीस कर तैयार कर लिया और बहुत बारीक नहीं किया है, हल्का सा दरदरा रखेंगे तो लड्डू बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो बस इसे एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे एक बड़े बोल में डाल दिया है। बहुत ही बढ़िया ये तैयार हुआ है। इसमें हल्का दरदरापन है, इस तरह लड्डू बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अब लड्डुओं को मीठा करने के लिए इसमें आधा कप मैंने डाल दिया है Boora. अगर आपके पास Boora ना हो तो चीनी को मिक्सी के जार में डालकर पीस कर डाल सकते हैं। इसमें जा रहा है थ्री Tbsp नारियल का बुरादा। ये मैंने घर पे ही सूखा जो गोला होता है ना उसका छिलका हटाकर उसे छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्सी के जार में डालकर पीस कर तैयार किया है। आप चाहें तो मार्केट वाला भी नारियल का बुरादा लेकर इसमें डाल सकते हैं। तीन इलायची को दरदरा कूट कर इसमें डाल दिया है अच्छे फ्लेवर के लिए। जो बादाम हमने फ्राई करके तैयार किए थे उन्हें बारीक कट करके इसमें डाल दिया है। साथ ही जो काजू हमने तैयार किए थे वो भी मैंने इसमें बारीक कट करके डाल दिए हैं। और इसमें जा रही है थोड़ी सी किशमिश, लगभग तीस से पैंतीस इसमें किशमिश डाल दी हैं। थोड़ा सा इसमें डाल दिया है Pista. ड्राई फ्रूट्स आप अपने अनुसार कोई भी इसमें डाल सकते हैं, इनमें से किसी को स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है।
मीठा इसमें आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब जिस घी में हमने काजू बादाम फ्राई किए थे वो घी मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर देंगे। इन लड्डुओं में ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं होती है, कम घी में बहुत ही टेस्टी लड्डू बन जाते हैं। अब इसे मुट्ठी में लेकर बांध कर देखें, लड्डू बन रहा है तो इसका मतलब घी परफेक्ट है, नहीं बन रहा तो एक दो चम्मच घी और डाल दें या फिर एक दो चम्मच दूध डाल दें। अब यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा हाथों में लेकर इस तरीके से दबा दबा कर इसका लड्डू तैयार कर लिया है। कितना बढ़िया लड्डू बना है। इसी तरह सारे लड्डू बनाकर तैयार करें। लड्डू का साइज़ अपने अनुसार थोड़ा छोटा बड़ा किया जा सकता है। तो यहाँ पर 1 कप सूजी से टोटल 11 लड्डू बनके तैयार हुए हैं। इस तरह जब आप ये सूजी के लड्डू बनाएंगे तो ये हलवाई के लड्डुओं से भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, मॉइस्ट और टेस्टी बनेंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें।